नमस्कार दोस्तों मैं एक लिस आज फिर एक बार कुछ नया लेकर आये हैं हम आपको लोगों के लिए इस बार वीडियो के लिए हमने स्पेशल उत्तर प्रदेश के नदियों के बारे में कुछ इपोर्टेंट कोश्चनों के बारे में जानेंगे ठेक है दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आये और अच्छा लगी तो प्लीज सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और ज्यादा ज्यादा सेयर करिए तो आज की टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कसन करेंगे उत्तर प्रदेश की नदियां जो वीडियो की एक्जाम के लिए बेयादी मातपूर कुश्चन है ठेक है तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं यह अगला कुश्चन है गंगा और यमना उत्तर प्रदेश के सबसे बड़ी नदियां है ठेक ना फिर अगला कुश्चन है उत्तर प्रदेश की अन्य प्रमुख नदियों में गागरा, गोमती, चंबल, सोन, कर्मनासा, चंदप्रवार, रियंद, बेलन, यवन, दहसान, उलेखनी है ठेक आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नदी है उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नदी में अब गाम यह है गंगा नदी आगे है हिमाले परवस से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रवर्वाधिक लंबी नदी है गंगा यमना काली सार्दा राम गंगा घागरा गंडक और रापति हैं हिमाले परवस से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रवर्वाधिक लंबी नदी यमना राम गंगा घागरा गंडक और रापति हैं ठीक आगे हैं उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग से निकलने प्रमुक नदियां गोमती बरुना पांडो और इसान है उत्ता प्रदेस के मैदानी भाग से कौन-कौन नदी निकलती हैं गोमती वहरोना पंडो और इसन ठीक आगे देखते हैं दच्छिद पठार से निकलने वाली उत्ता प्रदेस की प्रमुक नदियां कौन-कौन है आपके ये चंबल हो गई, बेतवा हो गई, सोन हो गई, टोन्स हो गई, कनहार हो गई, तथा रिहंद ये सब नदियां जो हैं आपके दच्छिर पठार से निकलने वाली उत्तरपदेश की प्रमुख नदियां है ठेक, आगे देखते हैं, गंगा नदी की प्रमुख सायक नदियां, गंगा नदी की प्रमुख सायक नदी कौन-कौन से एक राम गंगा है, घागरा है, गंडक है, बूढ़ी गंडक है, बागमती है, कोसी है, यमना नदी है ये सब नदियां जो गंगा की साहयक नदियों में गिनी जाती है ठीक आगे देखते हैं लोग उत्तरी किनारे से मिलने वाली साहयक नदियां गंगा नदियों में उत्तरी किनारे से मिलने वाली साहयक नदियां कौन-कौन है राम नंगा है गोमती है घागरा है गंड़क है कोसी है बागमती है दच्छर किनारे से मिलने वाली सायक नदी कौन है यमुना और सोन यह जो दोनों यमुना जो सोन है यह अक्सर एकजाम हमें साब पूछे जाते हैं यमुना सोन की गंगा नदी के दच्छर भाग से कौन को न आगी। नदीयां मिलती है। ठीक है, दोस्तों। आगे देखते हैं। गंगा नदी, गंगा नदी, यमुना और पराणिक सोस्थी नदी से इलाहबाद में मिलती हैं। गंगा नदी यमुना नदी और परालिक सवसती नदी का मिलती है वो इलावाद मिलती है ठीक आगी देखते हैं गंगा नदी का उद्गम गंगा नदी का उद्गम कहांच होता है वो आपके गोवमुख गंगोत्री हिमनाच्च होता है ये बहुत कुश्चन अक्सराता रता है एक्जामों में खास का वीडियो के लिए बहुत इपोटन कुश्चन है ठीक अगला कुश्चन देखते हूं उद्गम आस्थान पर गंगा भागी रथी के नाम से जाना जाता है उद्गम आस्थान जहां से गंगा नदी का उद्गम होगा है ठीक वहां पर भागी रथी के नाम से जाना ज टाता है एक्जामों में भागी रथी और अलक नदा नदी का संयूक नाम क्या है ठिक और इन दोनों नदीओं का संगम इन दोनों नदीओं का संगम जो जो है देव प्रियाग में होता क्षञ के अगह देखते हैं हरिद्वार से गंगा नदी हरिद्वार से गंगा नदी मैदानी छेत्रों परिवेस करती है ठीक ठीक दोस्तों यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगी तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए जिसे हमारा जो नया वीडियो बनेगा आपको तुरन प्राप्त हो जाएगा और बेल आइकन की घंटे को दबाना न भूले तो आगला कुश्चन है बिजनोर जनपत से गंगा नदी उत्तर प्रदेश में परिवेस करती है अब यह कुश्चन हाता है कि उत्तर प्रदेश में क कोन से जिलेश से गंगा नदी उत्तर प्रदेश में प्रदेश में नदी कहां से कुश्चन जन पत्से बिजनोर अच्छा पूर्शन है कन्योज की निकट गंगा नदी से राम गंगा नदी मिलती है अगला पूर्शन है गंगा नदी कीनारे उत्ता प्रदेश के प्रमूख नगर ये बहुत ुच्छा पूर्शन अच्छा है फरुखाबाद कन्योज कानपूर इलाभाद मिर्जापूर वराण सेंग गाजीपूर ठेक गणमुकतेस्वर और सोरो ये बहुत अच्छा पूर्शन गणमुकतेस्वर कि आंगे को आगें कि यमना नदी का उद्गाम का सुऑ यमना नदी का उद्गाम यो यमनोटरी में स्थीत बंदर पूछ से ताम यमना नदी उत्ताप्रदेश के सहारनपूर सामली सामली भागबद गाजियाबाद गौतम बुद्ध नगर अर्लीगर मथुरा हाथ रस आगरा इटावा अरेया जालोन हमीरपूर बादा फतेवोसु इलहाबाद जिलो सोकर गुजरती है चंबल नदी यवना नदी से इटावा के पास मिलती है यवना नदी से हमेरपूर के निकट मिलती है बादा में भोजाह के निकट बादा में भोजाह के निकट यवना नदी से केन नदी मिलती है को नदी मिलती है केन नदी बादा में भोजाह के निकट कौन नदी यमना से मिलती हो केन नदी आपका ठीक ना आगे देखते उत्तापरदेश में यमनदी ब्रियाद चाब का निर्माण करती यह बहुत important question उत्तापरदेश में कौनसी नदी है जो ब्रियाद चाब का निर्माण करती ठीक तो अगला आगे देखते हैं उत्तापरदेश के मथ्थुरा आगरा हो कालपी हमीरपूर नगर यमुनानदी की किनारे बस है मतुरा ऑगरा इटावा कालपी यमिरपूर नगर इनरी ऐस प्रवेश्च क्वा e ऐखे देखते हैं जम्बल नदी का उदगम जनापाव पहाड़ी महू मदप्रेस से इसका उदगम हूँ अभी देखते हैं चंबल नधी पर बनाये बाद एक्सर बस है घंधि सागरबाद आरा परताफ सागरबाद कोयुछ नदी पर बनाए गए यह जो बाद है जावार सागरबाद अक्साद देखिए उन्हें कुछिन कई पर चौम है ठीक हमने उन्हें कुछिनों को इसमें कलेक किया है जो एक्जाम के देश्टी से बहुत इपॉर्टेंट है ठीक है दोस्तों इसा लगबग उत्तपरती सभी नद अगला है केन नदी का उध्गव कंवर्पाड़ी से होता है केन नदी का उधगव कंवर्पाड़ी से जाना जाता है सोन नादी का उद्रद्र गंप सेंन ऑन आणि को उद्रऌ का से संअ कुण्ड इंच अम्रकंटक पार यह भी मध्य niveau प्रदे से ठीक एभी मध्य फ्रदे से सोन नादी का यह क्षकर क्ने chosen परवाईद होती है आगे सोन नदी कि साहिक नदी सोन कि साहिक नदी कौन को निक रियान कनार उत्री अगला आपका है गोमती का उद्गम गोमती नदी का उत्तापतिस के पिली भी जिले से फुलार जील सोता है गोमती नदी का यह बहुत है अक्सा कभी कुछान इसे से आ जाते एक्जाम में जो जिसे हम जानतों भी गलत कर आते हैं अब यह कहां पिली भी से हुआ है फुलार जील से ठीक ना है आगे देखते हैं हुआ है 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 अगला क्षण गोंती नदी श्टापदेश के पिली भी सारण पूर्खीरी सितापूर लख्ण नों सुल्तान पूर्जमन पूर जीले सोगर वरायत होती है ठीक गाजिपूर्ट जीले में गंगा नदी से ये आच्छा कुस्चन है गंगा नदी में मिल जाति है ठीक आगे देखते हैं उत्तरपदेश के राधामि लखनाओ उज़ाउणपूर लगर गोमती नदी के किनारे इस्तित है लखनौ उजावनपूर नगर जो गोमति नदी किनारेशती ठे, ठेक, टॉन्स नदी का उधिगम तार्माकूंड कमोर्ष यह नी मद प्रदेश से होता है, तॉन्स की परमुक्सायक नदी बेलन नदी है, ठेक, यह इंपोर्टन कुश्चन आ कि लगों सुने हैं टून्स एवन गंगा नदी का संगम कहा होता है कि टॉन्स और गंगा नदी का संगम सेर्षा इलहाबाद में होता है ठीक दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए थाइंक्यू यह हमाने लगबग उत्तव परदेश के सभी नदियों के बारे में आपसे डिसकेशन किया है यह हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसे सेर करिए और लाइक करिए तो थाइंक्यू